Hey guys, Vinay this side. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी DSSSB की पटवारी की सीरीज पार्ट बी को लेकर। तो ये क्लास वन है आपकी। देखो दिल्ली जीके भी मैं करवाऊंगा आपको, क्योंकि मुझे मालूम है ये चीजें कहीं नहीं मिल पा रही, क्योंकि मुझे भी नहीं मिल पा रही तो आप लोगों को भी नहीं मिल पा रही होगी, ठीक है। बट कहीं ना कहीं से मैंने लिंक विंक लगा के चीजें आपके लिए अरेंज करी हैं। तो आज हम क्लास में करेंगे GNCTD act, जो आपका एक्ट है दिल्ली का, उसको पूरा का पूरा कवर करेंगे। और इसके आगे मैं आपको लैंड रिफॉर्म, जितना भूमि सुधार वगैरह जितने भी हैं 1954 वाले, दिल्ली जल बोर्ड से क्वेश्चन, डीडीए से क्वेश्चंस बहुत सारे मैं आपको करवाऊंगा। बट पहले हम इसके बारे में आज हम GNCTD act जो आपका है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अच्छे से देखेंगे वीडियो को, बिल्कुल बेसिक से चीजें भी समझाऊंगा, वो भी अच्छे से समझना है, ठीक है। तो चलो आ जाओ, सब आपके लिए रिटर्न नोट्स भी है, पहले आप समझ लो जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। तो हमारा जो एक्ट है वो है GNCTD act. तो क्या फुल फॉर्म हो गई इसकी? The govern the government of national capital territory of Delhi. दोबारा देखेंगे, the government of national capital territory of Delhi. देखो घबराने वाली बात नहीं है, रिटर्न में आपके लिए सारे नोट्स मैंने बना रखे हैं, बट आप पहले मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो समझो। पहले आपको पता हो ये है क्या, तभी तो हम आगे का पढ़ेंगे। 2021 का एक्ट तो हम तब पढ़ेंगे जब हमें 1991 का एक्ट पता होगा, ठीक है। तो GNCTD जो आपका एक्ट है उसमें क्या है, हमने पहले इसकी फुल फॉर्म देखी, the government of national capital capital territory of Delhi, ठीक है। तो देखो ये जो एक्ट था, पहले मैं आपको 2021 का एक्ट बताने से पहले ओरिजिनल एक्ट की बात कर लेता हूं। तो पहले जो ओरिजिनल एक्ट आया था हमारा हमारा ये ओरिजिनल एक्ट जिसका नाम था GNCTD act 1991 में आया था ये, ठीक है। तो ये क्या बोलता है, ये क्या करता है, ये ना बेसिकली देखो, पहले जब हमारा देश आजाद हुआ तो दिल्ली का कोई स्पेशल स्टेटस नहीं था, तो दिल्ली को स्पेशल स्टेटस देने के लिए ये एक्ट बनाया गया GNCTD act 1991, ठीक है। तो इसमें क्या किया गया, इसमें दिल्ली को special status, Delhi was given special, Delhi was granted special status, ठीक है। किसके थ्रू स्पेशल स्टेटस दिया गया? थ्रू, ये आपको ध्यान रखना है, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1991, जिसके थ्रू, इस अमेंडमेंट के थ्रू ऐड कर दिया गया, ऐड करा गया आर्टिकल 239 ए ए।
239 ए। अब आप मेरी बात समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ भाई। जीएनसीडीटी, देखो जीएनसीडीटी एक्ट आया हमारा 1991 में। इसमें क्या हुआ, इस एक्ट में आपका बोला गया कि भाई जीएनसीडीटी 1991 में आपका बोला गया कि दिल्ली को हम स्पेशल स्टेटस देंगे, किसके थ्रू देंगे? देखो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1991 के थ्रू यहाँ पर आपका ऐड करा गया एक आर्टिकल 239 ए ए। इस आर्टिकल 239 ए में क्या बोला गया, इसके थ्रू देखो इस, इस अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू एक स्पेशल आर्टिकल ऐड किया गया 239 ए ए, जिसमें बोला गया कि भाई जितनी भी दिल्ली से रिलेटेड चीजें हैं, दिल्ली की एडमिनिस्ट्रेशन, दिल्ली की गवर्नेंस, गवर्नेंस, दिल्ली की पावर, मतलब इसमें दिल्ली के स्पेशल स्टेटस बताया गया with respect to governance, administration, इन चीजों को लेकर, ठीक है। तो पहले तो मेरे भाई आपको ये पता होना चाहिए कि दिल्ली का कोई स्पेशल स्टेटस नहीं था यार, आजादी के बाद कुछ नहीं था, ठीक है। तो ये जीएनसीडीटी एक्ट 1991 आया जिसमें दिल्ली को एक स्पेशल स्टेटस दिया गया, किसके थ्रू? सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1991 में ऐड करा गया आर्टिकल 239 ए जो दिल्ली की एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नेंस दिल्ली के बारे में बताता है विद रिस्पेक्ट टू उसकी गवर्नेंस, एडमिनिस्ट्रेशन और उसकी पावर को लेके कि भाई क्या क्या चीजें होंगी। तो मैं बहुत अच्छे से आपको चीजें समझाऊंगा, तो एक एक चीज के थोड़ी वीडियो लंबी होगी बट एक एक चीज करके हम तोड़ेंगे, ठीक है। और मैं सोच रहा हूं जब आपकी वीडियो हो जाएगी तो मैं आज शाम को एक कल एक रिवाइज, एक रिवीजन वीडियो भी डाल दूंगा मैं इसकी, ऐसे व्लॉग टाइप में जो आपको अच्छा भी लगता है। I think आपको अच्छा लगता होगा, मुझे तो बनाना अच्छा लगता है आप लोगों के लिए। तो देखो ये बना दिया गया, ठीक है। पहले ना हम कुछ चीजें समझ लेते हैं, तो कुछ बेसिक्स देख लो पहले आप। तो क्या हुआ भाई, ये बना दिया गया। अब आप देखो, पहले आपको पता होना चाहिए कि एक होता है आपका सेवेंथ शेड्यूल, सेवेंथ शेड्यूल, ठीक है। देखो आप, आप पहले एक चीज ध्यान रखो, जब ये एक्ट बना गया तो इस एक्ट में क्या हुआ, 69 amendment act through add article 239 A, जिसमें दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नेंस, इन सब के बारे में बताया गया और दिल्ली को बोला गया कि भाई हाँ अब आपकी भी एक विधानसभा होगी, लेजिस्लेटिव असेंबली होगी आपकी, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली होगी मतलब आपका चीफ मिनिस्टर होगा और आपकी पूरी वि-, अ, आपकी विधानसभा होगी, तो आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होंगे वो आपको वेरियस चीजों के लिए बताएंगे और चीफ मिनिस्टर उनको हेड करेगा। ये बेसिक सी चीजें हैं। अब आप समझो, पहले कुछ बेसिक समझो। सेवेंथ शेड्यूल, यार ये सेवेंथ शेड्यूल क्या होता है? देखो सेवेंथ शेड्यूल में ना आपके डिवीजन ऑफ पावर बताई जाती है। डिवीजन ऑफ पावर पहले आपको बेसिक पता होना चाहिए, क्या डिवीजन ऑफ पावर बताई जाती है यूनियन और स्टेट के बीच में। मतलब ये यूनियन क्या, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल और आपके स्टेट के बीच में पावर डिवीजन को लेके सेवन शेड्यूल बताता है। मतलब वो कहता है अगर यूनियन, देखो तीन लिस्टों में बांटा गया, union list, concurrent list कॉन्क्यूरेंट लिस्ट के बाद आपका आता है स्टेट लिस्ट, ठीक है। तो देखो पहले मैं आपको एक चीज समझा दूं कि यार देखो स्टेट लिस्ट में जो भी सारे मैटर आते हैं वो सब स्टेट देखती है, यूनियन लिस्ट में जो मैटर आते हैं वो सारे सेंट्रल देखती है, स्टेट लिस्ट में जो सारे मैटर आते हैं वो स्टेट देखती है, और कुछ कॉन्करेंट लिस्ट के मैटर स्टेट देखती है, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, दिल्ली का मैं अब बात कर रहा हूँ, ये आपको मैंने क्यों बताया, मैं आप लोगों को एक तरीके से आपका बेस ठीक कर रहा हूँ, जो आप इस एक्ट को, को, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, पांच छह क्वेश्चन भी इससे आ जाए तो आप आराम से संभाल लो। देखो स्टेट लिस्ट में जो भी मैटर होगा भाई वो स्टेट देखेगी, बट दिल्ली तो यूटी थी। अब दिल्ली के लिए इन्होंने ये मैटर कर दिया कि भाई 239 ए ए जो आर्टिकल था, 239 ए ए, तो इसमें उन्होंने बोला है कि जो भी स्टेट मैटर होंगे ना, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह वगैरह वाटर का कुछ भी मैटर होंगे तो भाई वो स्टेट मैटर स्टेट देखेगी, दिल्ली देखेगी, ठीक है। मगर सिर्फ दिल्ली के केस में दिल्ली ये तीन मैटर नहीं देखेगी, मतलब स्टेट में जो मैटर आते हैं वो तो स्टेट देखती है सारी स्टेट, बट दिल्ली तो एक यूटी थी, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि स्टेट लिस्ट में सारे मैटर से इलेक्ट्रिसिटी, अपना पानी वानी दिल्ली गवर्नमेंट देखेगी, मगर तीन स्पेशल केस, तीन केस वो नहीं देखेगी। तो क्या थे वो तीन केस, आ जाओ देखते हैं। वो थ्री केस थे आपके, तीन केस, तीन चीजें वो नहीं देखेगी। क्या? पी पी एल मतलब पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक को लेके कोई भी ऑर्डर होगा तो वो दिल्ली, मतलब दिल्ली की बात कर रहा हूं मैं, वो नहीं देखेगी। पुलिस वो नहीं देखेगी, और कोई भी लैंड की चीजें दिल्ली गवर्नमेंट नहीं कर सकेगी। दोबारा मैं बोल दूं मेरे भाई, जब आपका ये सेवन शेड्यूल में डिवीजन ऑफ पावर होता है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, तो तीन लिस्ट बनाई गई, union list, concurrent list, state list. ये सेवन शेड्यूल ये दिखाता है। यूनियन लिस्ट में जो चीजें होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, स्टेट लिस्ट में स्टेट करती है। तो सारी स्टेट तो जितनी उनके स्टेट लिस्ट में चीजें आ रही थी वो कर रही थी, बट दिल्ली के केस में उन्होंने बोला स्टेट लिस्ट में जो चीजें आएंगी वो दिल्ली करेंगी, मगर तीन चीजों को छोड़ के। पुलिस का जो पावर होगा वो हमारे हाथ में होगा, सेंट्रल के हाथ में, और आपका लैंड का हमारे हाथ में, पब्लिक ऑर्डर का हमारे हाथ में, बाकी जो करना है वो दिल्ली गवर्नमेंट को करो, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, अब ये तीनों तो होगी सेंट्रल के हाथ में। अब सेंट्रल का एक जो बंदा होगा जिसे इन्होंने नाम दिया गया लेफ्टिनेंट गवर्नर, वो दिल्ली में मौजूद होगा, जो प्रेसिडेंट के बिहाफ पे होगा, ठीक है ना। अब आप मेरे मुद्दा समझना, इसी लेफ्टिनेंट गवर्नर को आप कहीं पे गूगल वूगल सही करोगे तो इससे बोला जाता है एडमिनिस्ट्रेटर, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है भाई। जैसे मेरी कोई, जैसे हमारी दिल्ली है, स्टेट है, तो इस स्टेट में एक तो है आपका क्या मेन वाले बंदे जो काम कर रहे हैं रियल, और एक है नॉमिनल। तो एक तो है क्या इसमें सीएम प्लस में सीएम के बंदे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, देखो CM chief minister council of minister. दूसरा हो गया आपका क्या नॉमिनल, नाम नाम वाले, नाम नाम वाले कौन हो गया भाई, लेफ्टिनेंट गवर्नर। ये लेफ्टिनेंट गवर्नर किसको रिपोर्ट देगा, किसके बिहाफ पे, ये है भाई प्रेसिडेंट के, प्रेसिडेंट का बंदा ये, ठीक है।
अब मैं आपको मुद्दा समझा रहा हूँ, ध्यान से समझो भाई। अपने दिल्ली में केजरीवाल जी हैं, ठीक है, तो केजरीवाल जी हो गए सीएम और उनके बंदे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो गए, ठीक है। अपने यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर जब ये चीजें पास हो रही थी तो थे अनिल बैजाल। तो अनिल बैजाल जो थे वो किसकी, किसके बंदे थे? प्रेसिडेंट के बंदे। बट इतना देखो, आपको पता है पॉलिटी पढ़ते हो तो प्रेसिडेंट है वो प्रेसिडेंट अपनी कुछ नहीं कर पाता, प्रेसिडेंट बाउंड होता है एड, एक एडवाइस लेने के लिए, किस किस बाउंडेड होते हैं उसके डिसीजन किसके ऊपर? Council of minister of central, मतलब पीएम प्लस में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मतलब मोदी जी। तो एक तरीके से ये जो हमारी land, police, public order, police और लैंड, ये जो हमारा सारा सीन हो रहा है यहाँ पर, तो ये तो मोदी जी के हाथ में हो गया, क्योंकि ये सारी इनकी पावर तो इन्होंने बोल दिया लेफ्टिनेंट गवर्नर को जाएगी, और लेफ्टिनेंट गवर्नर किसका पर्सन है? प्रेसिडेंट का। प्रेसिडेंट किसकी बातें मानते हैं, मतलब किसकी वो बाउंड है एडवाइस के लिए, पीएम प्लस में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो समझ के सारा खेला। तो भाई जब ये सारा खेला हो रहा था तो यहाँ पे बहुत ज्यादा विवाद होने लगे, पहले से ही विवाद हो रहे थे, ठीक है। 2015 में, आई थिंक 2015 में अपने केजरीवाल जी की गवर्नमेंट आई तो ये विवाद थोड़े और बढ़ गए, ठीक है। अब वो कोई बिल पास करते थे तो वो लोग रोक लगा देते थे कि भाई रुको पहले हमें बताओ क्या होगा, तो इस प्रोसीजर में टाइम लगता था। तो समझ रहे हो, यहाँ से मुद्दे उठने लगे। तो आपका क्या है, आपने क्या क्या पढ़ लिया? GNCTD Act 1991, पहले हमने ओरिजिनल एक्ट देखा, बेसिक ओरिजिनल एक्ट क्या है, फिर हमने क्या देखा सेवन शेड्यूल में क्या क्या चीजें आती हैं और हमारा क्या मुद्दा हो रहा था, हमने ये चीजें देखी, और क्या क्या चीजें इसमें नहीं आएगी, पीपीएल इसमें नहीं आएगा, ठीक है। देखो बेसिकली होता है क्या, स्टेट लिस्ट की जो पावर होती है यूजुअली सारी स्टेट के पास होती है, बट स्टेट लिस्ट में जो आती है, बट इन दिल्ली के केस में स्टेट लिस्ट में तीन चीजें जो थी वो दिल्ली से ले ली गई, दिल्ली गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड। देखो इससे होगा क्या, आप कोई, कोई भी कानून बना रहे हो पुलिस को लेके या कुछ भी लेके, तो दिल्ली की जो गवर्नमेंट है वो तो इलेक्टेड गवर्नमेंट है जो हम लोगों ने चुनी है, ठीक है। तो हम लोग चाहेंगे भाई हमारी जो गवर्नमेंट है वो हमारे लिए कुछ करे, ठीक है, बट वो कहाँ से करेगी, समझ रहे हो। अगर वो बोलता है कि भाई पुलिस को कुछ करना चाहिए बेटरमेंट के लिए, कुछ इंप्रूवमेंट करो, बट पुलिस की पावर तो उसके हाथ में है नहीं, वो तो लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में, समझ रहे हो। तो ये सारा मुद्दा था जो बहुत टाइम से चल रहा था। अब हम बात करते हैं कि 2021 में कि मतलब एक्ट में क्या हुआ जो इंप्लीमेंट हुआ और इतना बड़ा मुद्दा क्या हुआ, ठीक है, तो उसके बारे में देखते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो भाई जरूर लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगी है, ठीक है, तो प्लीज बता देना। टेलीग्राम चैनल नीचे है तो उसे आप ज्वाइन कर लेना। तो अभी तक जो हमने पढ़ा है हम वो एक बार वो रिवाइज कर लेते हैं। देखो क्या कह रहा है, GNCTD Act was enacted in 1991 to supplement provisions. Provisions बताए गए वहां पे किसको लेके कि भाई एक तो लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, अपनी विधानसभा करो और आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे दिल्ली के, ठीक है, 1991 में बताया गया। फिर it enable the process of an elected government, भाई इलेक्टेड गवर्नमेंट होगी, चुनी जाएगी, ठीक है। In 1991 and article 239A was added to part 7 of the constitution. किसके थ्रू ऐड करा गया था, कौन से अमेंडमेंट के थ्रू, तो 69th amendment एक्ट के थ्रू याद रखना, ठीक है। वो मैंने अगली उसमें मेंशन कर रखा है स्लाइड में। तो उसमें कुछ स्पेशल प्रोविजंस दिए गए दिल्ली को लेके। क्या थे स्पेशल प्रोविजन की तीन चीजों को छोड़ के, मतलब पार्ट सेवन में आती है तीन लिस्ट है, यूनियन, कॉन्करेंट, स्टेट। तो स्टेट लिस्ट में सारा दिल्ली के अंदर आना चाहिए था, बट नहीं, सब कुछ दिल्ली कर सकती है, मगर सिर्फ क्या पीपीएल को छोड़ के, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड को छोड़ के, ठीक है भाई। नेक्स्ट आ जाइए, पहले तो हम देख लेते हैं स्टेटस ऑफ दिल्ली आया कैसे, जो मैंने अभी आप, आपको समझाया था। Delhi was granted special status through 69 constitutional amendment act 1991 that added article 239 AA. As per article 239 AA, public order, police, land in NCT, ये क्या होगा, ये सारे के सारे जो फॉल होगी पावर किसके हाथों में जाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होगी। Shall have the power to make laws on this matter. बस ये तीनों हट जाएंगे, दिल्ली का कोई इसमें नहीं होंगी चीजें इन्वॉल्व, वो कुछ नहीं कर सकता इन मुद्दों को लेकर, ठीक है मेरे भाई। चलो आ जाइए आगे, क्या कहता है फर्दर, फॉर रिमेनिंग मैटर्स, उस पीपीएल को छोड़ के बाकी जो भी स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में आ रही हैं चीजें जो वो कर सकते हैं, वो दिल्ली की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो कर सकती है, वो उनके पास पावर है एनसीटी ऑफ दिल्ली के पास, ठीक है। It further provides a legislative assembly for the national capital of Delhi. हाँ, लेजिस्लेटिव हमें पता ही है कि आगे, and the seats in such assembly shall be filled by chosen by election, कि भाई मतलब जो दिल्ली की जो सीट्स हैं विधानसभा की, वो उनमें जो मेंबर्स होंगे एमएलए वगैरह वो चूज करे जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूंसी से, ठीक है। वो सारी चीजें बोल रहा, पढ़ लेना, जो इंपॉर्टेंट चीजें वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी तक हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं GNCTD ACT 1991, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, आप रिवाइज कर लेना अच्छे से, ठीक है। आ जाइए आगे, अब क्या मुद्दा हुआ। तो देखो इस एक्ट में क्या हुआ, जब ये सब आया तो मैंने आपको सारा मुद्दा बता दिया कि क्या गेम चल रही है, मैंने आपको शॉर्ट में एक्सप्रेस कर दी वो सारी चीजें, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या, थोड़ा देखते हैं रिलेशनशिप कैसा रहा। सीओएम मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, मतलब सीएम और उसके बंदे एक तरफ और एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर एक तरफ। तो आर्टिकल 239 ए कहता है कि भाई जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो स्ट्रेंथ है ना वो 10% होनी चाहिए maximum strength of legislative assembly chief minister के साथ। दोबारा जो आपका विधानसभा है उसकी जो टोटल स्ट्रेंथ है चीफ मिनिस्टर के साथ उसका 10% होना चाहिए मैक्सिमम, क्या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उससे ज्यादा नहीं होंगे, जबकि इस अलग स्टेट में ज्यादा है, डिफरेंट स्टेट में सिर्फ दिल्ली को छोड़ के जो भी अदर स्टेट्स आप मैं बोलूं तो उनमें ज्यादा थी। तो ये 239 में ए आया तो ये भी मुद्दा बड़ा लड़ाई का मुद्दा था। तो पढ़ लेते हैं एक बार, provides for council of minister constitutes of not more than 10%, वही बात बोल रहा है with chief minister at the head to 8, ठीक है। तो पहले तो यहां तक उन्होंने बोला। दूसरा वो ये कहने लगे कि भाई जो भी ये कानून बनाएंगे ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर, मतलब आप ऐसा समझो, मैं जो आपको एग्जांपल देता हूं कि भाई जैसे केजरीवाल जी बना रहे हैं कि बिजली होनी चाहिए फ्री में, ठीक है, फ्री बिजली देंगे 200 यूनिट तक। क्या बोल रहा है, पानी फ्री करो। तो वो कह रहे हैं देखो आपने बनाया बिल, बट वो बिल आप मुझे भेजेंगे, मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर हूं और मैं उस पर अपना ध्यान दूंगा, अपने प्रकाश डालूंगा और मुझे सही लगेगा तो वो पास होगा, अगर मुझे सही नहीं लगा तो फिर मैं उसे रोक दूंगा। देखो वो मजबूर हो गए at the head to aid advise the lieutenant governor in the exercise to his functions. जो भी वो मुद्दे लेंगे, समझ लो दिल्ली गवर्नमेंट ले रही है तो उनको लेफ्टिनेंट गवर्नर की को बोल मतलब आगे पास करना पड़ेगा और लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में ही पावर है, वो देखेगा उसको, उनको लगेगा कि भाई ये सही है तो चलो ठीक है, वरना वो क्या कर सकता है। देखो दो चीजें मैं आपको समझा देता हूँ यहाँ पे बहुत कुछ। इनके लेफ्टिनेंट गवर्नर जो थे, हम जो भी हैं, इनके हाथ में बहुत तगड़ी पावर थी। पहले तो ये इनका मन होगा तो ये उसको रोक रख देंगे बिल को और सोच के बताएंगे कि ठीक है मुझे आगे क्या करना है, वेट करो। एक तो पहली दूसरी पहली चीज ये। दूसरा इनके हाथ में थी भाई ये डिस्क्रिशनरी पावर। इसमें क्या था, इनको ऐसा लगता है कि भाई ये चीज जो है मुझे प्रेसिडेंट से पूछनी पड़ेगी, तो ये बोलेंगे रुक जाइए मैं प्रेसिडेंट को भेज रहा हूं तो आप लोग वेट करिए, फिर प्रेसिडेंट जो जवाब देगा ये वो देंगे। दूसरा डिस्क्रिशनरी पावर में क्या है, इनको ऐसा लगता है कि ये चीज सही नहीं है तो बिना कोई एक्सप्लेनेशन दिए, बिना कुछ वो, ये अपनी मर्जी से अपने अकॉर्डिंगली उस चीज को खत्म कर सकते हैं। तो भाई ये तो मुद्दा था। तो ये relationship between chief minister and council of minister और एलजी के बीच में डिफरेंसेस हुए, समझ रहे हो ना, कि उसकी पावर हो गई। अगर, अगर हम केजरीवाल सरकार की बात करूं, वो कुछ करना चाहे तो वो तो कर ही नहीं सकती। समझ लो वो बोलेगी यार बिजली होना चाहिए 200 यूनिट फ्री, उन्होंने बिल पास करा, वो कहेगा अभी रुक जाओ, मतलब ऐसे कहेंगे भाई रुक जाओ अभी मैं सोचूंगा विचार करूंगा, मुझे सही नहीं लग रहा, डिस्क्रिशनरी पावर है, मैं आगे भेज रहा हूँ प्रेसिडेंट को, फिर मुझे ठीक नहीं लग रहा मैं इसको कैंसिल करता हूँ, तो हटा दिया। तो मतलब उनकी मर्जी चल रही है एक तरीके से। मोदी सरकार की लेफ्टिनेंट गवर्नर प्रेसिडेंट को देगा, प्रेसिडेंट को हेड कौन कर रहे हैं एक तरीके से, मतलब उनको वो किस लिए, वो किसके ऊपर बाउंड है, मोदी सरकार के ऊपर, ठीक है। देखो मेरे से मैं बेस्ट दे रहा हूँ आपको, हिंदी में भी पढ़ा रहा हूँ, जो बच्चा बोले सर हिंदी में चीजें नहीं थी, ठीक है, आ जाइए। अब अगर ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है मेरे भाई कि अगर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है, क्या आता है, कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, मतलब मत, मतलब भेद आ जाते हैं कि वो कुछ और कह रहा है, वो कुछ कह रहा है, किस किसके बीच में, लेफ्टिनेंट गवर्नर और उनके मिनिस्टर्स, मतलब कि आपके सीओएम और सीएम, लेफ्टिनेंट गवर्नर और चीफ मिनिस्टर और काउंसिल मिनिस्टर की बातें मैच नहीं आ रही है, उनके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाता है, डिसहारमोनियस हो जाते हैं, मतलब वो लोग आपस में मेल नहीं खा रहे, मतभेद हो रहा है। तो क्या होगा ऐसे केस में, क्या होगा कि भाई देखो, the lieutenant governor shall refer it to the president for decision, वो प्रेसिडेंट को भेज देंगे डिसीजन के लिए, ठीक है। बट एक चीज देख लो ध्यान से देखना ये वाला भी, and act according to the decision given there on by the president, ठीक है भाई वो प्रेसिडेंट को भेज देंगे और जो प्रेसिडेंट बोलेंगे और उन्हीं के उसमें वो काम कर देंगे, जैसे प्रेसिडेंट बोलेंगे वैसे ही कर देंगे। But and pending such decision it shall be competent for the lieutenant governor in any case where the matter in his opinion is so urgent it is necessary for him to take immediate action, to take such uh, action or to give such direction in the matter as he deems necessary.
अब अगर उन्होंने प्रेसिडेंट को भेजा और वहां से थोड़ा सा पेंडिंग हो रहा है केस और मैटर बहुत अर्जेंट है, उनको बताना है, तो वो अपने हिसाब से जो उनको सही लगेगा उनके हिसाब से इमीडिएट एक्शन वो में जरूरी होगा, तो वो अपने हिसाब से अपने डायरेक्शन के अनुसार वो अपने डीम अपने अनुसार वो डिसीजन ले लेंगे। समझ गए भाई? कोई मुद्दा हो गया इन दोनों के मेल नहीं खा रही चीजें, तो ये प्रेसिडेंट को भेजेंगे, जो प्रेसिडेंट बताएगा वो होगा। दूसरा, प्रेसिडेंट के वहां से पेंडिंग हो रही हैं चीजें, लेट आ रही हैं, तो ये क्या करेंगे, जो इनको सही लगेगा इनके हिसाब से जो चीज सही होगी वो डिसीजन ले लेंगे और वो ही माना जाएगा। तो फिर दिल्ली गवर्नमेंट का फायदा ही क्या? ठीक है, हम लोगों ने तो उनको चुन के भेजा कि वो हमारे लिए कुछ करे, मैं किसी को सपोर्ट नहीं दे रहा, बस मैं आपको चीजें क्लियर कर रहा हूं। अब आ जाइए आगे। तो भाई एक सीन आया बीच में कि 2018 में यही मुद्दे जो चल रहे थे, तो आपका SUPREME COURT ने कुछ सुनाई उसमें स्टेटमेंट जिसमें पांच बेंच बैठे, मतलब ज्यूरी बैठी 2018 में और 2019 में भी हुआ। तो उन्होंने बोला कि देखो, Lieutenant Governor is an administrative head in the limited sense and is not a governor. ठीक है, ये लेफ्टिनेंट गवर्नर है, ये गवर्नर नहीं है, ठीक है ना। लेफ्टिनेंट गवर्नर है तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है, एक नॉमिनल हेड है, ठीक है। उनको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए दिल्ली गवर्नमेंट के उसमें, तो he can not interfere in each in every decision of the NCT government. भाई जो भी वो डिसीजन ले रही है उसमें उनको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। आपके जो तीन चीजें बोली हैं, ठीक है, आप हर चीज में इंटरफेयर कर रहे हो। दूसरा, and the LG lieutenant governor is bound by the aid and advice of the NCT government in areas other than those exempted. वो जो तीन थे मैटर थे, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड, उनको छोड़ के ये तो भाई लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो सारे मैटर में घुस रहे हैं, ठीक है, बिजली पानी जो भी उनमें भी घुस रहे हैं भाई, ठीक है। तो वो कहने लगे कि एक तो उनको नहीं करना चाहिए, ही कैन not interfere, उनको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। दूसरा, लेफ्टिनेंट गवर्नर को भी थोड़ा बाउंड होना चाहिए कि वो एडवाइस लें किसकी, चीफ मिनिस्टर और उनके बंदों की, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर और उनके सीओएम मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस ले बाकी मैटर्स में, ठीक है, मिलजुल, मतलब वो बेसिकली कहना क्या चाह रहे हैं मैं आपको बताता हूँ। वो कहना चाहते हैं कि हारमोनियस होके काम करा जाए, मिलजुल के कर लो भाई, तुम ही लड़ोगे तो फिर क्या होगा, लोग कहाँ जाएंगे। सिर्फ वो तीन मैटरों को छोड़कर बाकी लेफ्टिनेंट गवर्नर को भी उनकी एडवाइस लेनी चाहिए, किसकी, चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की। अच्छे समझ में आ रहा है? नीचे लाइक कर देना, शेयर करो थोड़ी वीडियो आप लोग, ठीक है ना। आप लोग भी सपोर्ट तो मैं भी आप लोगों को दे रहा हूं, ऐसी म्यूचुअली चलेगा, हारमोनियस होके चलेगा। तो चलिए नेक्स्ट, तो ये सारी चीजें अभी तक हमने पढ़ी मेरे भाई, ठीक है। अब मैं आपको थोड़े सी चीजें और बेसिक बताता हूं, फिर आगे का पढ़ते हैं। अब जैसे GNCTD ACT से पटवारी में कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो हम उड़ा दें उस क्वेश्चन को। आ जाइए आगे देखते हैं। तो अब हम देखते हैं यार हुआ क्या कि अब आ गया आपका भाई ये जीएनसीटी एक्ट। इतना मुद्दा देखते हुए ये GNCT ACT, GNCTD ACT आया है आपका 2021। क्या बोल रहा है ये 2021? पहले तो देखो कब क्या हुआ। देखो आपका ये इंट्रोड्यूस हुआ, ये डेट याद रखना, ये एग्जाम में आ सकती है। इंट्रोड्यूस हुआ लोकसभा में, लोकसभा में ये बिल इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है, ये बिल इंट्रोड्यूस हुआ तो ये जो बिल इंट्रोड्यूस हुआ, कब इंट्रोड्यूस हुआ? ये इंट्रोड्यूस हुआ मार्च फिफ्टीन, 15 मार्च 2021 में, ठीक है। और ये पास भी हो गया लोकसभा से, पास हो गया लोकसभा से कब, ये सब मैं आपको रिटर्न में दे दूंगा टेलीग्राम में, टेंशन मत लेना। 22 मार्च 2021 को ये सब पास हो गया, ठीक है। उसके बाद ये राज्यसभा से भी पास होना था, ये दोनों हाउसों से पास होना चाहिए, तो राज्यसभा से भी ये पास हो गया मेरे भाई। कब हो गया ये? ये हो गया आपका, हम्म, 24 मार्च को, ठीक है। ये वहां से भी पास हो गया आपका 2021 24 मार्च से ये राज्यसभा से भी पास हो गया, ठीक है। अब ये जो पास हो गया तो ये क्या हुआ, ये प्रेसिडेंट के पास आया और प्रेसिडेंट ने इनको 28 मार्च को 2021 को इस बिल, ये जो बिल पास हो गया तो इसे एक्ट घोषित कर दिया, ठीक है। जब ये एक्ट घोषित हो गया तो यहाँ पे बोल दिया गया कि जो अब लेफ्टिनेंट और अप्रैल की एक डेट है वो मैं आपके नोट्स में मेंशन कर दूंगा मेरे भाई, ठीक है। अप्रैल में ये और पूरा लागू कर दिया गया, ये एक्ट बनाया गया 28 मार्च को और अप्रैल में ये लागू कर दिया गया। तो ये क्या हुआ, बोल दिया गया कि अब आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर के बारे में कुछ बातें बोली गई और पूरा ये लागू कर दिया गया कि अब दिल्ली में सब कुछ बढ़िया तरीके से रहे। अब क्या-क्या बोला गया वो देखते हैं जरा, ठीक है। तो अच्छा, आइए अच्छे से समझते हैं चीजों को, क्या हुआ वो देखते हैं, ठीक है। तो भाई what is the NCT amendment act 2021, 2021 GNCT act 2021, इसमें क्या हुआ देखो, the government of national capital territory of Delhi amendment 2000 bill was introduced by the ministry of home affairs. Ministry of home affairs द्वारा हुआ गया है ये। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि क्या हुआ, लोकसभा में आया 15 मार्च को, 22 मार्च को पास हुआ, राज्यसभा में 24 मार्च को, 28 मार्च को प्रेसिडेंट ने इसे एक्ट बना दिया और अप्रैल में ये लागू हो गया, ठीक है। अप्रैल की डेट में आपको नोट्स में टेलीग्राम पे भेज दूंगा। To bring changes in the government national capital of Delhi Act in 1991 में, उसमें चेंजेस करे गए 1991 वाले एक्ट में, ठीक है। तो the amendment according to 2021 amendment act seeks to promote, क्यों करे गए ये, क्यों आया, तो उन्होंने बोला देखो क्या मतलब अलग ही लेवल का खेला गया यहाँ पे। तो देखो उन्होंने बोला हार्मोनियस रिलेशन रहेंगे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूशन के बीच में, and provides for rules made by the legislative assembly of Delhi to be consistent with the rules of the house of the people. मतलब लोकसभा की तरह इसे बनाया जाएगा। कैसे भाई, पहले हमारा ये two twenty, two thousand twenty one act लाने का मुद्दा ये कि हार्मोनियस रिलेशन रहे, मेल के च-, मिल के चले सब कुछ। भाई जो चीफ मिनिस्टर उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनमें ज्यादा मतभेद ना हो, वो मिल के चले, ठीक है। तो ये ऐसा कह रहे हैं। अब इन्होंने ऐसा क्या किया वो देखते हैं। इन्होंने बोला restrictions of laws passed by the assembly, the amendment provides the term government। कह रहे हैं जो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट टर्म जो आती है GNCTD है, ये जो गवर्नमेंट टर्म आ रही है ये रेफर करता है किसको, any law made by the लेजिस्लेटिव असेंबली की जो भी आपकी जैसे केजरीवाल सरकार है, ठीक है, वो उनकी जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, विधानसभा जो है, जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो भी लॉ बनाएंगे, दोबारा समझिए इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला गवर्नमेंट ये जो वर्ड है उसमें क्या आएगा, वो रेफर करेगी एक लॉ जो बनाया जाएगा केजरीवाल सरकार द्वारा, ठीक है, मतलब दिल्ली गवर्नमेंट द्वारा, कोई भी गवर्नमेंट चल रही हो जिसकी भी, बट वो जो बिल बनाएंगे वो लोग, जो भी लॉ बनाएंगे वो किस पे, मतलब will imply on, किसका महत्व रहेगा उस पे, मतलब किसकी बातचीत चलेगी उस पे, किसका रूल उनको मानना पड़ेगा, will imply on, वो लॉ तो बना देंगे बट वो सारा का सारा जो इंप्लाई होगा वो किस पे इंप्लाई होगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी। लो भाई एलजी पर रिप्लाई होगा, मतलब, मतलब वो दिल्ली सरकार बनाएगी कि भाई हमें बिजली करनी है फ्री, ठीक है, तो भाई क्या होगा, वो बना देगी, जैसे वो जाएगा वो पास नहीं कर सकती, वो क्या कर सकती है भाई, जैसे वो जाएगा किसके पास जाएगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जाएगा, वो बोलेगा, वो उसे जो करने हैं वो करेंगे, ठीक है। Rules of procedure of the assembly. The 1919 Act allows the legislative assembly to make rules to regulate the procedure and conduct of business. ठीक है, चलो रूल्स बना ले। The amendment provided such rule must be consistent with the rules of procedure और conducted business in Lok Sabha. देखो वो सारा मुद्दा मैं आपको समझाता हूँ क्या कह रहा है। वो कह रहा है कोई भी रूल से बनाए नहीं माने जाएंगे कोई भी रूल्स, सिर्फ और सिर्फ वो जो रूल्स मानेंगे वो पास हो किसके ऊपर आएगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर, और वो जो डिसीजन देंगे वो माना जाएगा। सिंपल शब्दों में वो ये कह रहा है। वो जो तीन रूल्स थे वो तो थे ही, अब ये बिजली पानी इन सब में भी आ गए हैं लोग, ठीक है। आ जाइए आगे बढ़ते हैं। Inquiry by the assembly into administrative decision, the amendment prohibit the legislative from making anything. चलो ये अपने आप को बचाने के लिए भी ये जो दिल्ली सरकार है ये कोई भी इंक्वायरी के लिए कोई भी लॉ नहीं बना सकती। Inquiry by the assembly into administration decision, the administration, the amendment, ये जो अमेंडमेंट हुआ है 2021 वाला, ये प्रोहिबिट करता है लेजिस्लेटिव असेंबली को कि कोई भी रूल नहीं बना सकती इंक्वायरी का भी, अपने आप को बचाने के लिए या दूसरे किसी पे इंक्वायर करे वो रूल नहीं बना सकती। दूसरा, वो डे टू डे एक्टिविटी को मैनेज करने के लिए कोई रूल कोई लॉ नहीं बना सकती, ठीक है। वो पुलिस के ऊपर या कोई भी, जैसे एमसीडी, एमसीडी में कोई काम चल रहा है वो कुछ नहीं कर सकती, कोई इंक्वायरी नहीं बिठा सकती वो एडमिनिस्ट्रेशन डिसीजन में। तो वो क्या करेगी, मतलब हम लोगों ने चुन के भेजा वो कुछ कर ही नहीं पाएगी। समझ में आ रहा है ना आप लोगों को। Further the amendment provided all such rule made before its enactment will be avoided. ये रूल तो अभी आया है 2021 वाला, वो कह रहा है 2021 जब एक्ट नहीं आया था 99 वाले एक्ट में जो भी उनकी पावर थी या उन्होंने ऐसा कुछ रूल बनाए गए तो वो भी सारे वॉइड हो जाएंगे, इलीगल ठहरा दिए जाएंगे, अवैध हो जाएंगे, उनकी कोई मान्यता नहीं होगी। समझ गए ना, वो कोई रूल बना सकते ना वो कुछ कर सकते। अगर उनको कुछ करना है तो उनको भेजना होगा किस पे, प्रेसिडेंट के बाद। बेसिकली ये जो एक्ट है इसने दिल्ली से, जो 2021 एक्ट आया मैं आपको बताऊं, इसने दिल्ली से सारी की सारी पावर छीन ली, ठीक है। आ जाइए आगे। The amendment requires the LG to also reserve those bills for the president which incidentally cover any of the matter outside of the purview of the powers of the legislative assembly. अब मैं इसका मतलब समझाता हूँ, बहुत अच्छा पॉइंट है। देखिए वो कहते हैं कि ये बोल रहे हैं कि कोई मुद्दा है, ये बोल रहे हैं दिल्ली सरकार बोलती है यार ये चीज गरीबों के लिए, पॉवर्टी के लिए ये चीज ऐसे होनी चाहिए। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं किसी की बढ़ावा नहीं कर रहा, बट ये चीज तो गलत है यार। देखो आपने पावर ही छीन ली। अब कोई मुझे बोले, मैं अपना चैनल मैंने खुद क्यों चालू करा, मैं किसी के यहाँ पे पढ़ाता था तो वो कोई कुछ लोग मुझे कहते थे आप अपना कंटेंट मत दीजिए, आपको ये ये बोलना। अरे भाई मेरा कंटेंट, जैसे मैं आपको एक कंटेंट दे रहा हूँ तो मुझे मालूम है मेरा कंटेंट, मतलब एक इंसान को अपने ऊपर भरोसा होता है भाई, ठीक है। आप लोग तैयारी करो, आपको अपने ऊपर भरोसा, सब बंदों को अपनी वैल्यू पता होती है, हम कहाँ तक क्या कर सकते हैं, मतलब और इंप्रूवमेंट ला सकते हैं। मुझे अपने कंटेंट पे, मुझे अपने समझाने पे भरोसा है दैट आई कैन टीच. जो मैं अपना 2017 से पढ़ा रहा हूँ ये वेस्ट नहीं जाएगा, बच्चों के काम आएगा। तो मैंने अब VINAY KAKSHA चालू करा तो हुआ क्या, देखो एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बोर मत होना। हुआ क्या, मैं कहीं और पढ़ाता था, कुछ ऐसे चैनल्स थे जो कहते थे आप हमारे कंटेंट से पढ़ाएंगे, आप इतना ही बोलेंगे, अपने बारे में कुछ नहीं बताएंगे। बच्चा जानना चाहता तो मैं क्या करता, तो मेरे तो सारे राइट छीन लिए। तो मैंने कुछ जो मेरे जिन चैनल से मेरी अच्छी बनी मैं उनके सब पढ़ा रहा हूँ, और मैंने अपना भी चैनल खोल दिया, लेट चालू करा बट अब खोल दिया, देखते कहाँ से कहाँ तक जाते हैं। अब मैं आपको इस टर्म में समझाता हूँ। समझ लो मैं दिल्ली गवर्नमेंट हूँ, अब मेरे को पढ़ाया नहीं, मेरे को, मेरे को मेरे हिसाब से काम नहीं करने जा रहे हैं, तो सारे राइट खींच ले, ठीक है। जैसे कि दिल्ली सरकार बोले कि भाई ये ना गरीबी हटाने के लिए ना ये चीज है, ये लॉ है, हमें ये करना चाहिए, ठीक है। अचानक से लेफ्टिनेंट गवर्नर आ जाए और बोले नहीं नहीं तुम ये नहीं कर सकते क्योंकि ये इंसिडेंटली कवर मैटर है। इंसिडेंटली, इंसिडेंटली कोई मतलब बिल्कुल सोच समझ के नहीं, ये इंसिडेंटली कवर हो रहा है हमारे मैटर से। मतलब आप ये जो पॉवर्टी हटाने के लिए बोल रहे हो ना, और जो हमारा मैटर है PPL, public order police land, ये ना लैंड से रिलेटेड है, या फिर ये ना पुलिस से रिलेटेड आ रही है ये चीज, पुलिस से प्रॉब्लम हो जाएगी पुलिस को, या पुलिस से रिलेटेड चीज आ रही है, लैंड से आ रही है, तो ये हम खारिज कर रहे हैं। एक तो वैसे उसकी डिस्क्रिशनरी पावर कि वो कोई भी बिल भेजेंगे। और अब देखो ओवरऑल मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ, खत्म हो गया आपके लिए, ठीक है। सारे नोट्स जो मैंने अभी दिए मेरे भाई, ये सारे नोट्स आपको एज इट इज, एक मैंने अपनी दोस्त को बोला, उसने रिटर्न में भी लिखी है नोट्स, ठीक है, क्योंकि मेरी राइटिंग तो बहुत बेकार है, तो ये सारे नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। बट आप प्लीज जुड़िए और इस वीडियो को जितना हो सके बच्चों को शेयर करना, क्योंकि बहुत मेहनत लगी यार इसलिए, ठीक है। अच्छी लगे तो जरूर बताना। हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि ये मुद्दा ये है इस वीडियो का कि भाई इस GNCTD ACT 2021 में पहले तो 1991 में लड़ाइयाँ चल रही थी कि हम पावरफुल है, हमें काम नहीं कर जा रहा। अब ये जो 2021 में आया, इसने सारे राइट छीन लिए दिल्ली सरकार से और बोला अब जो होगा एलजी है मेन, अब आप बस ऐसी बैठो, मतलब ऐसी कर रहे हो बस, ठीक है। तो भाई हम चुन के भेज रहे हैं केजरीवाल को, अगर मैं एग्जांपल दूं तो केजरीवाल जी को हम चुन के भेज रहे हैं, वो काम ही नहीं कर पाएंगे तो क्या फायदा, ठीक है ना। तो देखिए यहीं तक हमारी वीडियो थी। ये आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो बिल्कुल बताना कि कैसी लगी वीडियो, बहुत मेहनत लगी है। मैं तब भी एक शॉर्ट वीडियो आज शाम को 3-4 मिनट के GNCTD ACT में एज अ व्लॉग बना के डाल दूंगा, जिससे जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनको बहुत आसानी से समझ में आ जाए और जो मतलब जैसे भी बच्चे हैं सबका रिवीजन हो जाए बेसिकली, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, thanks a lot, और जल्दी जल्दी वीडियो जाएगी, आप टेंशन मत लीजिए। हाँ, ईडियम्स की भी एक बड़ी वीडियो मैं डाल रहा हूं बनाकर, तो प्लीज देख लो, वो आपके पटवारी में काम आएगी। सिनोनिम प्लिंथ टू पैरामाउंट जो बुक है मेरे भाई, उसी से एग्जाम आएगा, उससे बाहर पटवारी में क्वेश्चंस नहीं आएंगे। इंग्लिश सेक्शन पार्ट ए को बोल रहा हूं मैं, तो वो भी देख लो यार, चार पांच घंटे की है, मतलब मेरी तो मेहनत है, मैं आपके लिए फायदेमंद है क्योंकि मैंने उसमें अच्छे से चीजें बताई हैं, इसलिए मुझे पता है। तो गाइस चलिए, thank you.